So, hello friends, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपनी YouTube चैनल Film Me Forever पर Tiger 3 मूवी की दोस्तो Day 7 यानि की दोस्तो Saturday के दिन की 18 नवंबर की दिन की Box Office Collection की Final Early Prediction की Report आ चुकी है तो चलिए आपको बताते हैं कि Day 7 के दिन, Saturday के दिन इसका कितना उचाल आया है और इसने कितने करोड की Advance Booking की थी और कितने करोड इसका Collection आने वाला है वही पर इसका Gross Collection 15-16 करोड रुपए आ सकता है जो इसका Overseas का Collection है Saturday के दिन वो लगभग 5 करोड रुपए का आएगा और अगर हम Worldwide Collection की बात करें तो इंडिया का Gross Collection 15 करोड रुपए प्लस Overseas Collection 5 करोड रुपए टोटल दोस्तों यहाँ पर 20 करोड की Collection करती हुई यह हमें Day 7 Saturday के दिन दिखाई देगी जो कि Tiger 3 और इतनी बड़ी मूवी के लिए बहुत ही जादा कम है वही अगर हम बात करें इसके week 1 की यहनकि 7th day तक इसका total collection कितना हो चुका है तो इंडिया से जो इसका net collection है Day 7 तक वो 212 करोड रुपए का हो चुका है जो इसका gross collection है day 7 तक वो 260 करोड का हो चुका है जो इसका overseas का collection है day 7 तक वो 77 करोड का हो चुका है और जो इसका worldwide collection है वो 340 करोड का हो चुका है अब दोस्तो 340 करोड का worldwide collection वन बीक में ये बहुत ही जादा कम होता है जबकि पठान मूवी का और जवान मूवी का वन बीक में collection 500 कर कर गया था जबकि यहाँ पर Tiger 3 को special boost मिला था दीपा वली की छुटिया थी उसके बाद दोस्तों यहाँ पर पठान का cameo था रिदक का cameo था तब भी Tiger 3 movie survive नहीं कर पाई है और अब कल के दिन में देखना बहुत ही interesting होगा क्योंकि दोस्तों India versus Australia का final match है और ऐसे में संडे के दिन जो Tiger 3 movie है वो हमें और ज्यादा drop देती हुई दिखाई देगी और संडे के इसकी collection बहुत ही जादा low हो सकती है single digit में भी संडे की collection हो सकती है जो कि किसी भी movie के लिए अच्छी बात नहीं है अब आप बताईए कि आपको क्या लगता है day 7 का इसका collection किद्ध होगा और day 8 के दिन ये survive कर पाएगी कि नहीं हमें comment में जरूर बताईए साथ ही movies से जुड़ी हर छोटी वड़ी अपडेट के लिए subscribe करके रखिए आपके अपने youtube channel film me forever को